Mobile repairing करने वाला लाखों रुपया कमाता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप टाइटल और थंबनेल देख के इस वीडियो पर आए हैं तो बिल्कुल सही जगह पे आप पहुँचे, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको पूरी सच्चाई बताने वाला हूँ कि क्या सच में ऐसा होता है। मैं खुद एक मोबाइल रिपेयरिंग का काम करता हूँ और मैं पर डे पाँच या छः मोबाइल कम से कम रिपेयर करता हूँ, क्योंकि मैं electronics का भी ज़्यादा काम करता हूँ, इसलिए ज़्यादा टाइम ना होने की वजह से मतलब पाँच छः मोबाइल पर डे रिपेयर करता हूँ। अभी होता क्या है देखिए, आजकल के जो मोबाइल हैं उनमें सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो फोल्डर को लेके आ रही हैं, टच डिस्प्ले या फिर फोल्डर को लेके। हार्डवेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स बहुत कम देखने के लिए मिलती हैं। पहले के मोबाइल्स होते थे उनमें जो है ना कमाई थोड़ा सा अच्छी खासी हो जाती थी, ये मैं मानता हूँ। और आजकल कमाई है लेकिन उतनी नहीं रह गई है क्योंकि कंपटीशन बढ़ गया है और ऊपर से है ना सिर्फ जो है ना फोल्डर से ही रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है। लोग क्या ना ज़्यादा पैसा जो है ना मोबाइल पे खर्च नहीं करना चाहते हैं। अगर दो तीन हज़ार रुपये में रिपेयर हो गया हो गया, वरना मोबाइल को फेंक के दूसरा ले लेते हैं। पहले क्या होता था, पहले के एक मदरबोर्ड का एग्जांपल देता हूँ। पहले क्या होता था, सीपीयू में है, पावर आईसी में है, या फिर कहीं पे कोई ट्रैक ख़राब हो गया है उसको बनाना है, पहले जंपर वगैरह का काम ज़्यादा होता था। मैंने खुद भी जंपर का काम किया हुआ है। अगर आप भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, हमारे चैनल पर बहुत सारे वीडियो पहले भी अपलोड हो चुके हैं। और मेरे मेन चैनल पे तो पहले मोबाइल रिपेयरिंग ही मैं करता था, आजकल उसमें electronics का काम कर रहा हूँ। पहले मोबाइल में सॉफ्टवेयर चढ़ाना और जंपर वगैरह करना, ये सब बेसिक चीज़ें सिखाया करता था। तो अब क्या हो गया है, ये मदरबोर्ड का काम ना के बराबर रह गया है। सिर्फ मदरबोर्ड से अगर बात करें तो चार्जिंग जैक है और ईयरफोन है और मेन स्पीकर्स वगैरह हैं, इन्हीं के ही ज़्यादातर आजकल काम होते हैं। और ज़्यादा जो काम है अभी क्या है ना, फोल्डर का ज़्यादा रह गया है। फोल्डर में अगर आप मैकेनिक हैं तो मैकेनिक को ज़्यादा पैसा नहीं मिलता है। अगर आप दिन के पाँच फोल्डर भी चढ़ा रहे हैं, एग्जाम्पल के लिए एक पूरा आपको डिटेल से बताता हूँ, क्योंकि काफ़ी लोग जो ये कमेंट्स करते हैं और काफ़ी लोग जो ये टॉन्ट मारते हैं, तो उनके लिए मैं स्पेशली ये है ना वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा है ना बोर हो गया मैं ऐसे कमेंट्स को, ताकि उन लोगों को बिल्कुल क्लियर हो जाए कि हाँ ये सच्चाई कुछ और ही है। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं यहाँ पर पाँच फोल्डर एक दिन के चढ़ा रहा हूँ और एक फ़ोल्डर की कीमत है, एक फ़ोल्डर की अगर कीमत हम लगभग पंद्रह सौ रुपया मान के चलते हैं। अगर आप दिल्ली के आसपास के एरिया के हैं तो हो सकता है आपके वहाँ वो जो हमारे यहाँ पंद्रह सौ का मिलता हो वो आपके यहाँ हज़ार रुपये का मिलता हो, तब आपके यहाँ भी लगाने का और है ना वो उस हिसाब से मैनेज हो जाता है। लेकिन हम दूर एरिया से आते हैं तो हमारे यहाँ का ये जो प्राइस है, हमें मार्केट से एक उदाहरण दे रहा हूँ, पंद्रह सौ रुपये का एग्जाम्पल के लिए अगर मिलता है तो हमने जो चढ़ाने का है ना सौ से दो सौ रुपया ही मात्र ले पाते हैं, क्योंकि भी कंपटीशन है। दूसरा आदमी अगर हम इसको पंद्रह सौ रुपये में ख़रीद के ला रहे हैं तो सत्रह सौ रुपये में हम चढ़ाते हैं। अगर हम सत्रह सौ पे ना चढ़ाए तो कस्टमर बोलेगा यार बगल की दुकान में सोलह सौ में चढ़ा रहे, वो कंपटीशन है यार, तो हम मजबूरन उन्हें कम से कम रेट में चढ़ाना पड़ता। तो कितने मिले, मात्र दो सौ रुपया हमें मिला। अभी पूरा देखिए, स्किप मत कीजिए क्योंकि यहीं पर सबसे मेन चीज़ है। अब हमने पांच फोल्डर चढ़ाए तो सभी में से दो दो सौ रुपया मिला, तो कितना, हज़ार रुपया करीब करीब बन गया।
देखिए हज़ार रुपया हमारा बन गया। अब रिस्क सबसे बड़ा कहाँ पर है, हम खुद तो ये चीज़ सेल नहीं करते हैं, हमें ये चीज़ है ना दुकान पे जाके लेनी पड़ती है। काफ़ी लोग मैकेनिक लोग इस चीज़ को जानते होंगे और उनके साथ ये होते रहता होगा। तो क्या होता है, हज़ार रुपया हम, हमें लगभग मिल गया और ये सब हमने दुकान से लेके आ रहे हैं। दुकान पे सिर्फ चेक होता है, एक बार ये चेक होता है फोल्डर, चलिए ये वाला है, चलिए यही वाला दिखाता हूँ। दुकान पे एक बार फोल्डर चेक हो जाएगा, उसमें क्या होता है ना, एक पन्नी चढ़ी रहती है, उसमें सील लगी हुई रहती है। वो दुकान से आउट होने के बाद अगर वो आप फोल्डर लगा रहे हैं, लगाने के बाद उसमें टच की प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, टच प्रॉपर नहीं हो पा रहा है, या फिर या फिर कुछ भी प्रॉब्लम हो, या फिर कभी-कभी हरी हरी लाइन सी आने लगती हैं, या फिर कोई भी प्रॉब्लम हो, एक बार उसकी सील उतर गई, उसकी पन्नी उतर गई, उसके बाद वो फोल्डर वापस नहीं होता, वो आपके सर पड़ता है। और काफ़ी बार ऐसा भी होता है, आप घर को लेके आ रहे हैं फोल्डर में, कभी-कभी ऐसा होता है कि आप गाड़ी से आ रहे हैं, कभी कुछ भी हो सकता है। ये फोल्डर इतने नाजुक होते हैं, मतलब जो कॉपी वर्जन वाले होते हैं इतने नाजुक होते हैं, ओरिजिनल तो कोई सेल करता भी नहीं है, ये सब कॉपी वाले होते हैं। अगर इनको गलती से भी है ना इधर उधर हिल डुल गए ना, ये टूट जाते हैं। टूटने के बाद वो नुकसान किसके, हमारे सर में। तो एक फोल्डर की कीमत है पंद्रह सौ रुपया, हमने हज़ार रुपया कमाया था और कहाँ उल्टा हमें पाँच सौ रुपया इसमें नुकसान हुआ। तो ये चीज़ है भाई। कभी-कभी तो ना दिन में खाली बैठना पड़ता है यार, कभी-कभी है ना ये फोल्डर ना भी टूटा है तो कभी-कभी किसी किसी फोल्डर पे ना प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। अगर हमने अभी चेक करके दिए सब कुछ, थोड़ी देर में कस्टमर लेके आ जाता है, भले उसने उसके हाथ से कुछ भी प्रॉब्लम हुई हो, हम क्लियर बोलते थे भाई एक बार चेक करके दे देंगे, आप एक दो घंटा बैठ के भी चेक कर लिए, लेकिन कस्टमर कुछ देर में आपके लड़ाई झगड़ा। लोकल की मार्केट में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स यही है कि कस्टमर आके यहाँ पर लड़ता है। तो अब किस हिसाब से ये कमेंट करते कि यार लाखों रुपया, भाई उल्टा जेब से भरना पड़ता है। लोकल की दुकानदारी में सबसे बड़ा ये नुकसान होता है। इस बात को मैकेनिक जो लोग पर डे मोबाइल रिपेयर करते हैं, जिनके साथ ये सब होते रहता है और होता भी है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मैं बिल्कुल यहाँ पर दावा करता हूँ कि ऐसा होता भी है। काफ़ी बार फोल्डर हमारे पास करप्टेड आ जाते हैं, हम चेक करके लाते हैं, घर पे आने के बाद वो प्रॉब्लम आने लगती है और वो टूट भी जाता है, कई चीज़ें हो जाती हैं। एक ऐसा नहीं कि यार आप फोल्डर लाए तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ही वो बिल्कुल बिल्कुल गारंटेड हो, सील उतरने के बाद वापस नहीं होता है। तो वो सब हमारे सर पड़ता है। तो ये सब मैकेनिक लोग जानते होंगे, कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड ऐसे ऐसे मोबाइल्स भी आते हैं। देखिए दोस्तों, काफ़ी बार क्या होता है ना, एक चार्जिंग जैक चेंज कराने के लिए एक मोबाइल आया था, यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर कुछ मॉडल ऐसे भी होते हैं, मैं इस पर वीडियो बना चुका हूँ ऑलरेडी, वो आप देख लेना। तो यार ऐसे ऐसे मोबाइल्स भी होते हैं कि सिर्फ चार्जिंग जैक रिप्लेस करना है, तो काफ़ी लोग सोचते हैं यार दस बीस रुपये तीस रुपये का चार्जिंग जैक आ जाता है, यार आप क्यों नहीं कर लेते।
कितना बड़ा रिस्क होता है चार्जिंग जैक चेंज करने में। इतने छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं मोबाइल के, अगर मदरबोर्ड में एक कैपेसिटर या फिर रेजिस्टेंस या फिर कॉइल भी अगर अलग हो जाए ना तो कोई भी ट्रैक बंद हो जाएगा, आपका ही चार्जिंग का प्रॉब्लम। ऐसी छोटी छोटी चीज़ें ना ध्यान देनी पड़ती हैं, बहुत ही बारीकी वाला काम होता है, इसीलिए डेढ़ सौ, दो सौ, तीन सौ रुपया करीब चार्ज लेते हैं। हाँ, एक कायदे में ठीक होता है, काफ़ी लोग बहुत ज़्यादा चार्ज करते हैं, उस चीज़ को मैं सपोर्ट नहीं करता हूँ जो लोग हद से ज़्यादा करते हैं। एंड यहाँ पर सैमसंग के मोबाइल्स में थोड़ा ज़्यादा चार्ज होता है, क्यों? क्योंकि जो जे सीरीज़ के डिवाइस है, मैं इनको तो पसंद करता भी नहीं हूँ कभी, तो ये जो जे सीरीज़ के डिवाइस है इनको खोलने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती है। काफ़ी बार तो इसकी स्क्रीन भी डैमेज हो जाती है खोलते हुए। जो नौसिखिए लोग होते हैं, जो ये काम जो ना नया नया कर रहे हैं, वो ना स्क्रीन भी डैमेज कर देते हैं। स्क्रीन डैमेज होती है तो किसके सर पड़ी? मैकेनिक के। तो यही प्रॉब्लम्स होती है। तो रिस्क होता है भाई, हर काम में रिस्क होता है। Mobile repairing में थोड़ा ज़्यादा रिस्क है क्योंकि ये छोटी छोटी चीज़ें हैं। अगर आप चार्जिंग जैक रिप्लेस करने, कल के दिन वो बोल देगा भाई हमारे यहाँ ये जो एयरफोन है उससे आवाज़ नहीं आ रही है, अब जब से रिपेयर किया था, जब से वो किया था, क्या पता वो ऑलरेडी हुआ हो या फिर वो आपके सर में भिड़ाना, ऐसे ऐसे भी, भी कस्टमर आते हैं। लेकिन ये ना बहुत बड़ा रिस्क हो। अब आप लोग समझ रहे होंगे मेरी बात को। अब आप ऐसे कमेंट्स ना कीजिएगा और सपोर्ट कीजिएगा। सीखना चाहते हैं हम लोग, आपको बेसिक तरीके से सिखा रहे हैं, सीखना चाहते हैं बिल्कुल सीख सकते हैं। हम सिर्फ सिखाते हैं, ना कि किसी से मोल भाव करना। हाँ, वो आपकी मर्जी है, आप किसी से फोल्डर लगवा रहे हैं या फिर कुछ भी है, आप उनसे है ना पूछ सकते हैं, बार्गेनिंग कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। अगर वो सेटिस्फाई हो जाता है इतने में करने, तब आपको कोई बात नहीं, करवाना चाहिए। हम सिर्फ सिखाते हैं, हमारा काम सिखाना है और हम आप लोगों को अच्छी से अच्छी चीज़ें ही सिखाएंगे। और ऐसी कमेंट्स शायद आप लोगों को नहीं करनी चाहिए। मुझे मजबूरन ऐसी कमेंट्स है ना हाइड करनी पड़ती है ताकि और लोगों के मन में है ना ये बहुत बुरा इफेक्ट पड़ता है। मैकेनिक लोग इस चीज़ को फेस, जो जो ये mobile repairing फील्ड में ना वो फेस करते हैं, उन लोगों को जो है ना यार नुकसान होने के बाद भी यार हम लोग तो सिर्फ आपको सिखा रहे हैं, फिर भी फिर भी आप लोगों को ना थोड़ा सा हमारे वीडियोज़ को ना सपोर्ट करना चाहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ना करें, लेकिन यार एक कमेंट करके, प्यारा से कमेंट करके हम लोग को थोड़ा सा सहयोग दें। चलिए ये वीडियो, हाँ इसका एक वीडियो डाला है, इसकी स्क्रीन को निकालना भी कल मैंने सिखाया है, तो देख लेना यार, बहुत अच्छी वीडियो है। एंड इस वीडियो को ना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और जिन जिन जो लोग ऐसी मानसिकता वाले हैं उन तक ज़रूर पहुंचाना ताकि उन लोग को भी पता चल सके। हाँ, ऐसे मैकेनिक हम नहीं हैं, हम सिर्फ एक लिमिट का ही लेते हैं, जितना लेना चाहिए, हम गलत पैसा किसी से चार्ज नहीं लेते। अगर देखिए, अगर आप लोकल के भी हैं तो हमेशा लोकल वालों को मैं क्या ना लिंक शेयर करता हूँ, जब भी उनकी चीज़ें कोई भी रिपेयर करता हूँ लिंक शेयर करता हूँ। आप भी बिल्कुल कमेंट करके कर सकते हैं अगर आपका जो भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन हुआ हो मेरे द्वारा, और अब बस अपना फीडबैक ना कमेंट के द्वारा भी दे सकते हैं। बाकी सभी के लिए कमेंट बॉक्स खुला हुआ है। Thank you so much for watching this video.